में गौतम बुद्ध के शिष्य कौन बनेंगे? आनंद। और आनंद के अलावा इसी जैतवन में इनसे मिलने आ जाएँगे और शिष्य बन जाएँगे कौन? उपाली। कौन? उपाली। और उपाली के अलावा, उपाली के अलावा इनके एक और शिष्य बनेंगे जिनका नाम होगा अनिरुद्ध। नाम क्या होगा? अनिरुद्ध। तो जैतवन में तीन शिष्य मिलेंगे। नाम क्या क्या है? आनंद, उपाली और अनिरुद्ध। तो आनंद, उपाली और अनिरुद्ध ये गौतम बुद्ध के शिष्य कहां पर बने? जैतवन में। और आनंद कौन था? चचेरा भाई था, क्योंकि इनका चचेरा भाई एक्चुअल में कौन है? देवदत्त है। और देवदत्त का भाई कौन है? आनंद है। कौन है? आनंद। क्लियर हो रहा है ये? क्लियर हो रहा है ये? तो जैतवन में कौन कौन से शिष्य? तीन शिष्य। नाम क्या क्या है? आनंद, उपाली और अनिरुद्ध। वैसे बेलूवन मैंने आपको बताया नहीं, बेलूवन में भी दो शिष्य बनेंगे। बेलूवन में जो दो शिष्य बनेंगे उसमें एक का नाम होगा सारीपुत्र। नाम क्या होगा? सारीपुत्र। एक का नाम क्या होगा? सारीपुत्र। और सारीपुत्र के अलावा एक का नाम होगा मोगलियान। नाम क्या होगा? मोगलियान। इनको महामौदगलायन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? महामौदगलायन। महामौदगलायन। तो महामौदगलायन एक्चुअल में कौन है? एक्चुअल में कौन है? मोगलियान। ये कहां से आएगा यार? कौन है? मोगलियान। क्लियर है ये? क्लियर है ये? तो बेलूवन में कौन कौन मिले? सारीपुत्र और मोगलियान। कौन कौन? सारीपुत्र और मोगलियान। और आप मुझे बताओ जैतवन में कौन कौन मिले? आनंद, उपाली, अनिरुद्ध। अभी ध्यान देना, मैंने आपको बताया था कि जो महाकश्यप थे, महाकश्यप गौतम बुद्ध के सर्वाधिक क्या थे? शिक्षित शिष्य थे। महाकश्यप गौतम बुद्ध के सर्वाधिक क्या है? शिक्षित शिष्य है। वैसे ही सारीपुत्र, सारीपुत्र आपके गौतम बुद्ध के वो शिष्य हैं, सारीपुत्र आपके गौतम बुद्ध के वो शिष्य हैं जिन्होंने गौतम बुद्ध द्वारा दिए गए, जिन्होंने गौतम बुद्ध द्वारा दिए गए जितने भी जो धर्म उपदेश थे उन सभी धर्म उपदेशों का इन्होंने दार्शनिक व्याख्या किया था। तो गौतम बुद्ध द्वारा दिए गए धर्म उपदेशों का दार्शनिक व्याख्या करने वाला आदमी कौन है? सारीपुत्र है। कौन है? सारीपुत्र। मतलब बौद्ध दर्शन के प्रतिपादक कौन है? सारीपुत्र। कौन है? सारीपुत्र। मतलब जो गौतम बुद्ध के जो सरमन्स थे उन सरमन्स को फिलोसॉफिकल व्यू देने वाले कौन है? कौन है? सारीपुत्र है। कौन है? सारीपुत्र। क्लियर है? तो सारीपुत्र कौन? बौद्ध दार्शनिक है। वो कौन है? बौद्ध दार्शनिक, बौद्ध फिलोसोफर हुए कौन? सारीपुत्र। वही जो आनंद है, आनंद गौतम बुद्ध के सर्वाधिक शिक्षित शिष्य बनेंगे।
प्रिय शिष्य बनेंगे। सॉरी, क्या बनेंगे? प्रिय शिष्य। आनंद जो है ये गौतम बुद्ध के सबसे प्रिय शिष्य होंगे। तो सबसे प्रिय शिष्य कौन होंगे? आनंद, क्योंकि आनंद कहीं ना कहीं भाई है कि इनका, गौतम बुद्ध का, इसलिए वो सबसे ज्यादा क्या होंगे? प्रिय शिष्य। और वो जो उपाली है, उपाली गौतम बुद्ध के सबसे नियामक शिष्य होंगे। The most disciplined scholar of Gautam Buddha was Upali. ठीक है, तो बस ये ध्यान देना। महाकश्यप कौन? Most educated. Mahakashyap most educated. Sariputra philosopher, वो क्या हो जाएंगे? फिलोसोफर। ठीक है, उसके बाद कौन? आनंद। आनंद मोस्ट फेवरेट, वो कौन है? Most favourite. उसके बाद कौन आएगा? उपाली। उपाली कौन है? Most disciplined. तो मोस्ट डिसिप्लिन्ड कौन है? उपाली है। कौन है? उपाली। ये चार नाम आप याद रखना। क्या क्या? महाकश्यप, सारिपुत्र, आनंद और उपाली। और कौन? उपाली। ठीक है, क्लियर है ये? क्लियर है ये? तो ये कहां पहुंच गए? जैतवन। और जैतवन उपहार में कौन दिया? अनाथ पिंडक। और अनाथ पिंडक किनसे खरीदा था जैतवन? जैत राजकुमार से। और ये जो जैत, जो जैतवन है, ये एक्चुअल में कहां पर है? अनुमीय नगर में। और अनुमीय नगर कहां पर है? श्रावस्ती में। ध्यान देना, गौतम बुद्ध ने अपने सर्वाधिक, गौतम बुद्ध ने अपने सर्वाधिक धर्म उपदेश श्रावस्ती में दिया है। नहीं बे तो एक लाख करोड़ बार ये पूछा हुआ क्वेश्चन है, कैसा इतने बार एग्जाम नहीं हुआ होगा, लेकिन मैक्सिमम टाइम आपके एग्जाम में मैंने क्वेश्चन देखा है कि महात्मा बुद्ध ने अपना सर्वाधिक धर्म उपदेश, गौतम बुद्ध ने अपने मैक्सिमम सरमन्स कहां दिया है? तो कहां दिया है? श्रावस्ती में। कहां दिया है? श्रावस्ती में। अगर उन्होंने अपना सर्वाधिक धर्म उपदेश श्रावस्ती में दिया है तो आप मुझे बताओ कि वो कौन से विहार में रहते होंगे उस समय? जैतवन में। ठीक है, तो जैतवन में रहते हुए उन्होंने मैक्सिमम क्या दिया? धर्म उपदेश दिया। और ये जैतवन है कहां पर? श्रावस्ती में। तो क्वेश्चन ये पूछता है कि सर्वाधिक धर्म उपदेश उन्होंने कहां दिया है? तो श्रावस्ती में। क्लियर ये? बौद्ध धर्म का स्थापना कहां पर हुआ? सारनाथ में। बौद्ध संघ का स्थापना कहां पर हुआ? काशी में। कहां पर? काशी में। लेकिन मैक्सिमम धर्म उपदेश कहां दिया? श्रावस्ती में। और कौन से वन में? जैतवन में। देखो कहानी बता रहा हूं तो इसे क्वेश्चन आपको फटाफट बन रहे हैं। अभी मैं इसे पॉइंट पॉइंट लिख देता तो कंफ्यूज हो जाते हैं, ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है। क्लियर है ये? क्लियर है ये? बन रहा है ना चीजें? अब देखो तो ये कहां पहुंचे? जैतवन। और जैतवन एक्चुअल में कहां पर है? श्रावस्ती। कहां पर है ये? श्रावस्ती। अब क्या होगा? ये श्रावस्ती से वापस आएंगे, ये श्रावस्ती से वापस राजगिरी आएंगे। राजगिरी में क्या था? बेलुवन। अब ये राजगिरी से ये चले जाएंगे कहां पर? वैशाली। कहां जाएंगे ये? वैशाली। कहां जाएंगे ये? वैशाली जाएंगे।
और जब ये वैशाली जाएंगे तो वैशाली के पूरे लोग, वैशाली के पूरे लोग इनका भव्य स्वागत करेंगे। और भव्य स्वागत करके, भव्य स्वागत करके इनका, इनको ये एक विहार उपहार में देंगे और इस विहार को बोला जाएगा महावन विहार। क्या विहार? महावन विहार। तो एक और विहार मिलेगा, नाम क्या है? महावन। क्या है? महावन। तो महावन विहार कहां मिलेगा? वैशाली। और वैशाली में ये महावन विहार देने वाले कौन है? पूरे जनता, पूरी जनता मिलकर इनको विहार उपहार में दे देगी। कौन सा? महावन विहार। कौन सा विहार? महावन विहार। क्लियर है? तो महावन विहार कहां पर है? वैशाली में। कहां पर है? वैशाली में। अब होगा ये, अब ये वैशाली से आगे बढ़ेंगे, वैशाली से फिर से ये श्रावस्ती जाएंगे और ये श्रावस्ती से सीधा पहुंच जाएंगे कहां पर? इलाहाबाद। कहां जाएंगे ये? इलाहाबाद। और जो इलाहाबाद है मतलब उस समय का एक महाजनपद, इसका नाम क्या है? वत्स महाजनपद। नाम क्या है? वत्स महाजनपद। अभी कहां पहुंच गए हैं बॉस? कहां पहुंच गए हैं? इलाहाबाद। इलाहाबाद में कौन सा जनपद है? वत्स। क्या बोलो? वत्स महाजनपद। अब ये ध्यान देना, वत्स महाजनपद में क्या होगा? वत्स महाजनपद में एक राजा था जिसका नाम क्या था? याद करो, नाम क्या था? उदयन। मगध में कौन था? बिंबिसार। और बिंबिसार का दोस्त कौन था? राजा चंड प्रद्योत। कौन? चंड प्रद्योत। और चंड प्रद्योत कहां का राजा था? अवंती का। कहां का? अवंती का। और प्रद्योत का, प्रद्योत की जो पुत्री थी उसका नाम क्या था? वासवदत्ता। याद करो, याद पढ़ाया था मैं, वासवदत्ता। और वासवदत्ता को प्रेम किससे था? उदयन से। ये प्रेमी था, ये प्रेमिका थी। तो इनको बहुत जरूरी है क्या? शिक्षा, धर्म उपदेश। किनको? उदयन को। तो होगा ये, देवदास बन चुके हैं, जेल में भी जा चुके हैं और भाग के शादी भी कर ली है। और भाग के शादी किससे की है? वासवदत्ता से। किससे की है? वासवदत्ता से। अब होगा ये कि गौतम बुद्ध अब पहुंच जाएंगे कहां पर? इलाहाबाद। कहां पर? इलाहाबाद, जो उस समय एक महाजनपद था, नाम क्या था? वत्स महाजनपद। वत्स महाजनपद की जो राजधानी थी उसका नाम था कौशाम्बी। नाम क्या था? कौशाम्बी। तो वत्स महाजनपद की जो राजधानी क्या है? कौशाम्बी। उसी कौशाम्बी में शासन करने वाले कौन है? उदयन है। कौन है? उदयन। तो होगा ये, इसी कौशाम्बी में एक व्यक्ति था जिसका नाम था पिंडोला। क्या, कौन था? पिंडोला। पिंडोला शिष्य बनेंगे किनके? गौतम बुद्ध के। किनके? गौतम बुद्ध के। तो गौतम बुद्ध के जो शिष्य वो कौन बनेंगे? पिंडोला। कौन बनेंगे? पिंडोला। और पिंडोला क्या करेंगे? पिंडोला ये अपना शिष्य बना लेंगे किनको? उदयन को।
तो उदयन को बौद्ध धर्म का अनुयायी बनाने वाले कौन थे? पिंडोला थे। कौन थे? पिंडोला। मतलब आपको एक और राजा का नाम मिलता है जो बौद्ध धर्म का अनुयायी था, बिंबिसार के अलावा, अजातशत्रु के अलावा कौन था वो? उदयन था। कौन था? उदयन। और उदयन को, राजा उदयन को ध्यान देना, राजा उदयन बौद्ध धर्मी था और राजा उदयन जैन धर्मी था। कभी कंफ्यूज मत होना बॉस, हमेशा हो जाओगे। अजातशत्रु का जो बेटा था उसका नाम था उदयन, उदयन, चलो उदयन। तो उदयन कौन था? अजातशत्रु का क्या बेटा, जो क्या बना? जैन धर्म का अनुयायी। और उदयन क्या था? बौद्ध धर्म का अनुयायी। उदयन अलग है, उदयन अलग है। क्लियर है ये? कंफ्यूज हो गए? क्वेश्चन ले देगा उदा ई की मात्रा या ना उदयन, आप बोलेगा अरे बौद्ध धर्म, गलत हो जाएगा। वो क्या हो जाएगा? जैन धर्म। और उदा या ना होगा तो क्या हो जाएगा? बौद्ध धर्म। ये याद रखना, ठीक है। तो बौद्ध धर्म के एक और अनुयायी कौन बने? उदयन। और उदयन को अनुयायी बनाने वाले कौन है? पिंडोला। कौन है? पिंडोला। तो पिंडोला ने इनको क्या बना दिया? बौद्ध धर्म का अनुयायी। और ये जब बौद्ध धर्म का अनुयायी बनेंगे कौन? उदयन। तो उदयन एक विहार उपहार में दे देंगे जिसका नाम है घोषित, घोषित राम विहार। क्या विहार? घोषित राम विहार। तो घोषित राम विहार, घोषित राम विहार, घोषित राम विहार उपहार में गौतम बुद्ध को किसने दिया है? किसने दिया है? किसने दिया है? राजा उदयन ने। किसने? राजा उदयन ने। क्लियर है ये? क्लियर है? तो एक और क्या बन गया? उदयन बन गया। और एक और विहार क्या मिला है? घोषित राम विहार। क्या है? घोषित राम विहार। एक बार रिकॉल करेंगे सब लोग। उदयन, उदयन वत्स महाजनपद। वत्स मतलब कौसंबी। मैं पढ़ाया था ना ये स्वप्न वासवदत्ता, याद करो, है ना। कौन लिखा है? महाकवि भास। प्रज्ञा योगम धरायण, चारुदत्त, है ना, ये सब पढ़ाया हूं मैं। चलिए कोई नहीं, कोई नहीं, एक बार अपन रिकॉल करेंगे। रिकॉल करें, चलिए सब बताएंगे मेरे को आंसर। गौतम बुद्ध ने कितने वर्ष उम्र में ज्ञान की प्राप्ति की? 35 वर्ष की आयु में। गौतम बुद्ध ने कितने वर्ष की आयु में गृह त्याग किया? 29 वर्ष। जो नहीं बोलेगा उसका उसका सिलेक्शन नहीं होगा। गौतम बुद्ध ने कितने वर्ष की उम्र में गृह त्याग किया? 29। गौतम बुद्ध ने कितने वर्ष की आयु में गृह त्याग किया? 29 वर्ष। कितने वर्ष की आयु में गृह त्याग किया? 29। और कितने वर्ष की आयु में ज्ञान की प्राप्ति हुई? 35 वर्ष। कितने वर्ष? 35 वर्ष। शादी कितने वर्ष में हुई? 16 वर्ष। कितने वर्ष में? 16। कितने दिन और तपस्या करके ये तथागत कहलाए? 49 दिन। इनको ज्ञान की प्राप्ति किस पेड़ के नीचे हुई? पीपल पेड़। पीपल पेड़ के नीचे कौन सा नदी? निरंजना। एक और कौन सा? लीलाजन। इनको हम आज, आज क्या बोलेंगे?
पुनपुन और फाल्गु। पुनपुन और फाल्गु। गौतम बुद्ध को खीर कौन खिलाई? सुजाता। गौतम बुद्ध के पहले शिष्य कौन थे? तपस्सु और मल्लिक। गौतम बुद्ध के पहले धार्मिक शिष्य कौन थे? पांच कौंडिल्य ब्राह्मण। गौतम बुद्ध ने अपना पहला धर्म उपदेश कहाँ दिया? सारनाथ में। गौतम बुद्ध ने अपना पहला संघ कहाँ बनाया? काशी में। वो संघ का निर्माण किनके कारण हुआ? यास के कारण। किसके कारण? यास कारण। गौतम बुद्ध के तीन शिष्य, तीन भाई थे, मुख्य कश्यप, नदी कश्यप, गया कश्यप, कहाँ मिले? गया में। और गया में अनुयायियों की संख्या कितनी हो गई? एक हजार। कितनी हो गई? एक हजार। इसके बाद गौतम बुद्ध अगर बिंबिसार के पास जाएंगे राजगिरी में, तो राजगिरी में उनको एक विहार उपहार मिलेगा, नाम क्या है? बेलूवन। और बेलूवन में कौन कौन मिलेंगे? सारिपुत्र और मोगलियान। नाम क्या है? सारिपुत्र और मोगलियान। सारिपुत्र कौन है? जिन्होंने गौतम बुद्ध के सभी धर्म उपदेशों का क्या किया? दार्शनिक व्याख्या किया। इसके बाद बेलूवन के बाद ये कहा जाएंगे? जैतवन। जैतवन विहार उपहार में कौन दिया? अनाथ पिंडक। अनाथ पिंडक कौन थे? ब्राह्मण थे। और ये ब्राह्मण जो है ये किनसे ये जैतवन खरीदे थे? जैत राजकुमार। और ये जैत राजकुमार कहाँ शासन कर रहे थे? अनुमेय नगर। अनुमेय नगर में क्या नदी थी? अनोबा नदी। और अनुमेय नगी, अनुमेय नगर किस शहर के पास था? श्रावस्ती। इसलिए गौतम बुद्ध ने अपना सर्वाधिक, सर्वाधिक धर्म उपदेश किस विहार में दिया? जैतवन। और अपना सर्वाधिक धर्म उपदेश कहाँ दिया? श्रावस्ती में। कहाँ दिया? श्रावस्ती में। और जैतवन में मिलने वाले तीन अनुयायी कौन कौन? आनंद, उपाली, अनिरुद्ध। आनंद कौन है? प्रिय शिष्य। उपाली कौन है? नियामक शिष्य। महाकश्यप कौन है? शिक्षित शिष्य। फिर ये एक राजा को अपना क्या बनाएंगे? अनुयायी बनाएंगे। और राजा कौन है? उदयन। उदयन को मोहब्बत किससे था? वासवदत्ता से। विलन कौन था? राजा प्रद्योत। राजा प्रद्योत। और सहेली कौन थी? योगंधरायण। याद करो, ठीक है। लेकिन यहाँ पर उदयन ने एक विहार उपहार में दिया, नाम क्या है? घोषित राम विहार। और घोषित राम विहार अगर उपहार में मिला है तो उदयन को बौद्ध धर्मी बनाने वाला आदमी कौन है? पिंडोला। कौन है? पिंडोला। क्लियर ये? और पूरे वैशाली के लोग इनको एक विहार उपहार में दिए, कौन सा? महावन। कौन सा वन? महावन। मुझे नहीं लगता कि आप लोग भूलोगे। याद रहेगा ना ये? याद रहेगा पक्का? पक्का? चलो आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। अब ये वापस कहां जाएंगे? वैशाली जाएंगे। अब ये वैशाली गए हैं वापस, तो आप मुझे बताओ कि वैशाली में कौन मिला?
नहीं, वैशाली में कहां जाएंगे ये? कौन से विहार? महावन। कौन से विहार? महावन। अब होगा ये, जब ये महावन विहार में जाएंगे, मैंने एक चीज कल गलत बता दिया था कि इनके पिता का मृत्यु हो गया था, अभी इनके पिता का मृत्यु नहीं हुआ था, अभी होगा। जब ये महावन विहार में जाएंगे तब इनको पता चलेगा कि अनुमा नदी का विवाद फिर आगे बढ़ गया, क्योंकि हुआ ये कि यशोधरा को तो छोड़ के यहां आ गए थे, यशोधरा को छोड़ के आ गए थे ना भाई, और यशोधरा कहां की राजकुमारी थी? रामग्राम। तो कौन परेशान हो रही है? यशोधरा। तो उसके कारण फिर से विवाद हुआ किसका? रोहित नदी का। किस नदी का? रोहित नदी का। तो वैशाली में इनको पता चलता है कि रोहित नदी का विवाद फिर से पुनः क्या हो गया? प्रारंभ हो गया। और उसी रोहित नदी के विवाद को सुलझाते सुलझाते इनके पिता शुद्धोधन का क्या हो गया? देहांत हुआ। हाँ? नहीं नहीं, मैंने गलत बताया था, मैं ये बोला, मैंने ये बोला कि मैंने ये बोल दिया था कि शुद्धोधन की मृत्यु हो गई थी, उसके बाद ये गए थे, उसको सुधार देना ये बोल रहा हूं, ठीक है, क्लियर है भाई? जो गलत है उसको सुधारना चाहिए ना, ठीक है। आगे मैंने क्या बोला? वैशाली में थे, और वैशाली में इनको क्या खबर सुनाई दी? शुद्धोधन जो कि इनके पिता थे, उनका क्या हो गया? देहांत हुआ। तो अब मुझे बताओ कि अब ये वैशाली से कहां जाएंगे? कहां जाएंगे ये? कपिल वस्तु। कहां जाएंगे ये? कपिल वस्तु। तो अब गौतम बुद्ध कहां चले जाएंगे? कपिल वस्तु। और जब ये कपिल वस्तु जाएंगे, अब जब ये कपिल वस्तु जाएंगे अपने पिता का अंत्येष्टि कार्यक्रम में, तो होगा ये कि इस इस कपिल वस्तु में इनसे मुलाकात करेंगे कौन? नंद। कौन करेंगे? नंद। और नंद कौन थे? सौतेले भाई। तो ये नंद को अपना क्या बना लेंगे? शिष्य बना लेंगे। तो इनके सौतेले भाई नंद और चचेरे भाई देवदत्त, ये दोनों इनके क्या बन जाएंगे? शिष्य बन जाएंगे। किनके? गौतम बुद्ध। कहां पर? कपिल वस्तु में। लेकिन होगा ये, जब गौतम बुद्ध कपिल वस्तु में रहेंगे तो बार बार इनसे मिलने आएंगी इनकी वीमाता। इनकी कौन? वीमाता। और इनकी वीमाता कौन थी? प्रजावती गौतमी। प्रजावती गौतमी के अलावा इनकी पत्नी जिनका नाम क्या था? यशोधरा। और इनके पुत्र जिसका नाम क्या था? राहुल। तो ये राहुल को भी अपना क्या बना लेंगे? शिष्य बना लेंगे। लेकिन प्रजावती गौतमी बार बार बोलेंगे कि मुझे भी अपनी शिष्य बना लो, मैं तुमसे दूर नहीं रह सकती। कौन? प्रजावती गौतमी। किससे? सिद्धार्थ से। सिद्धार्थ हमेशा मना करेंगे। सिद्धार्थ बोलेंगे कि मेरे द्वारा स्थापित जो बौद्ध संघ है, उस बौद्ध संघ में स्त्रियों का प्रवेश क्या है? निषेध है। मतलब मैं अपने धर्म के धर्म मेरे मैं अपने संघ में स्त्रियों को बिल्कुल भी प्रवेश नहीं दूंगा। स्त्री प्रवेश मेरे संघ में क्या है? वर्जित है। लेकिन नहीं मानेंगी कौन? प्रजावती गौतमी। बार बार उनसे मिलने जाएंगी और बार बार सिद्धार्थ उनको मना करते रहेंगे। लेकिन प्रजावती गौतमी को यह मालूम था कि सिद्धार्थ के सबसे प्रिय शिष्य कौन है? आनंद है। वो आनंद के पास जाएंगी और आनंद आपके भारतीय इतिहास का पहला वो व्यक्ति है जिन्होंने महिला उत्थान हेतु पहला कदम उठाया था। ये वो व्यक्ति है जो महिलाओं को लेकर गौतम बुद्ध के पास जाएंगे और बोलेंगे कि बौद्ध संघ में महिलाओं का भी भागीदारी होनी चाहिए, महिलाओं का जो प्रवेश वर्जित है उसको हमको क्या करना चाहिए? समाप्त करना चाहिए। ये कौन बोल रहा है? आनंद बोल रहा है। ठीक है, बार बार कौन आ रही है? प्रजावती गौतमी। उनको अंदर आने नहीं मिल रहा है। तो ये आनंद, आनंद जो है, आनंद किसी भी तरीके से सिद्धार्थ को मना लेंगे, गौतम बुद्ध को मना लेंगे और गौतम बुद्ध अपनी पहली शिष्या अपनी किसको बनाएंगे? मौसी को बनाएंगे और उनका नाम क्या है? प्रजावती गौतमी। तो ये भी क्वेश्चन पूछता है कि बौद्ध संघ की या गौतम बुद्ध द्वारा बनाई गई पहली शिष्या कौन थी? तो प्रजावती गौतमी। ये क्वेश्चन हमेशा पूछता है। तो पहली शिष्या कौन बनी? प्रजावती गौतमी। और प्रजावती गौतमी अगर पहली शिष्या बनी है तो किनके कहने से बनी है? आनंद के। किनके? आनंद के। ठीक है, तो आनंद के कहने से प्रजावती गौतमी पहली शिष्या बन गई किनकी? गौतम बुद्ध की। तो ऑब्वियसली अब यहां पर महिला प्रवेश चालू हो गया। अब गौतम बुद्ध की पहली शिष्या अगर प्रजावती गौतमी बनी है तो दूसरी उनकी बेटी बनेगी, नाम क्या है? नंदा। कौन बन जाएगी? नंदा। अब जब नंदा बनेगी तो मां भी बनेगी कौन? यशोधरा। कौन? यशोधरा। तो इस प्रकार से सभी लोग अब क्या बनने जा रहे हैं? शिष्य और शिष्या। अब शिष्या भी आ गई। कौन कौन आ गई? प्रजावती गौतमी और नंदा और यशोधरा। और कौन है? यशोधरा। अब ये वापस जाएंगे कहां पर? कपिल वस्तु से ये चले जाएंगे वापस कहां पर? वैशाली। अब जब यहां पर वैशाली आएंगे तो होगा ये एक तो जब ये यशोधरा और नंदा को अपने शिष्य बना लेंगे तो वापस रोहित नदी का विवाद क्या हो जाएगा? सुलझ जाएगा। अब ये वापस कहां जाएंगे? वैशाली आएंगे। जब ये वैशाली आएंगे, जब ये वैशाली आएंगे तो वैशाली में एक वैश्या रहती थी। ये उस समय की सबसे सुंदर वैश्या थी, सबसे सुंदर महिला थी और इनसे प्रेम करते थे अजात शत्रु। कौन? अजात शत्रु। और इनका नाम था आम्रपाली। क्या नाम था? आम्रपाली। तो आम्रपाली से मुलाकात होगा कहां पर? वैशाली में। और आम्रपाली जो है, आम्रपाली जो है, ये जब ये मुलाकात करेंगे किनसे? गौतम बुद्ध से। तो गौतम बुद्ध को ये एक विहार उपहार में दे देंगी और इस विहार को हम बोलेंगे आम्र वाटिका। क्या बोलेंगे? आम्र वाटिका। तो आम्र वाटिका विहार उपहार में देने वाले कौन है? आम्रपाली, जो कि एक क्या थी? वैश्या थी। क्या थी वो? एक वैश्या। और इस वैश्या के प्रेम में कौन थे? अजात शत्रु। तो ये वैश्या को ही इन्होंने अपने संग में क्या दे दिया? प्रवेश दे दिया। और वो कौन थी? आम्रपाली। कौन थी? आम्रपाली। और विहार क्या है? आम्र वाटिका विहार। ठीक है, अब होगा ये। तो इस प्रकार से कई जगह विहार बनेंगे और बहुत सारे बौद्ध धर्म के क्या बन जाएंगे? अनुयायी बन जाएंगे। एक बार और यह था, हुआ ये कि ये राजगिरी में भ्रमण कर रहे थे। कौन? गौतम बुद्ध अकेले भ्रमण कर रहे थे। जब ये अकेले भ्रमण कर रहे थे तो राजगिरी के पास जो पर्वत था, वितुल अचल पर्वत जो था, उस पर्वत में, उस पर्वत में एक डाकू रहता था। अब वो जो डाकू है, वो डाकू ये कसम खाया हुआ था कि मेरा जीवन तभी पूर्ण होगा जब मैं अपने गले में एक हजार अंगुली का माला पहनूंगा। और उस डाकू का नाम क्या था? अंगुलीमाल। क्या नाम था? अंगुलीमाल। तो एक डाकू मिलेंगे जिसका नाम क्या है? अंगुलीमाल। और उसने कसम खाया हुआ था कि कितना उंगली? एक हजार उंगली। एक हजार उंगली का मैं क्या पहनूंगा? माला पहनूंगा। और ये कहां रहते थे? राजगिरी के पर्वत में। कोई आदमी वहां नहीं जाता था। किसके डर से? अंगुलीमाल के डर से। गौतम बुद्ध चले गए कहां पर? उसी पर्वत में। जब गौतम बुद्ध वहां गए।